हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज से हम NET की जो सीरीज़ है वो शुरू करने वाले हैं। उसमें हम सबसे पहले हिंदी भाषा का और उसका विकास के बारे में चर्चा करेंगे। तो हिंदी भाषा की सबसे पहले हम पृष्ठभूमि को देखेंगे कि हिंदी की जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है वो क्या है। तो उसमें हम भाषा का सबसे पहले सामान्य परिचय देखेंगे। सामान्य परिचय में हम देखते हैं कि हिंदी भाषा वर्तमान में विश्व में 6000 से अधिक भाषाएं बोली जाती हैं। संसार की सभी भाषाओं का अध्ययन दो प्रकार के वर्गीकरण के तहत किया जाता है, वो है आकृतिमूलक और पारिवारिक वर्गीकरण। तो आकृतिमूलक कृतिमूलक वर्गीकरण है जो उसमें रचना तत्व पर आधारित होता है। ये इसमें भाषा के दो भाग अयोग्यात्मक और योगात्मक होते हैं। इसमें भाषा के दो भाग योगात्मक और योगात्मक होते हैं। इसके जो अन्य नाम है आकृतिमूलक के, वो इस प्रकार है कि रूपात्मक वर्गीकरण, रचनात्मक वर्गीकरण, व्याकरणिक वर्गीकरण और वाक्यात्मक वर्गीकरण इत्यादि इसके नाम हैं। इसके बाद हम आते हैं पारिवारिक वर्गीकरण पर। पारिवारिक वर्गीकरण में रचना तत्व व अर्थ तत्व पर आधारित होते हैं। ये दो रचना तत्व और अर्थ तत्व पर आधारित होते हैं। इससे पद रचना, वाक्य रचना, ध्वनि अर्थ, शब्द और स्थानिक समीपता निम्न 6 बालक्रमों में बांटा जाता है। विश्व की भाषाओं का आकृतिमूलक वर्गीकरण सबसे पहली बार प्रोफेसर श्लेगल ने किया था। भोलानाथ तिवारी व विल्हेम वॉन होमबोल्ट ने भाषा परिवारों की संख्या 13 मानी है। इसके अलावा फ्रीडरिश म्यूलर ने भाषा परिवारों की संख्या 100 मानी है। निर्विवादित रूप से 4 भौगोलिक क्षेत्रों के अंतर्गत 18 जो भाषा परिवार हैं उनको महत्व दिया गया है। हमारी हिंदी भारोपीय परिवार की भाषा है जो यूरेशिया भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है। भारतीय आर्य भाषाएं और हिंदी भाषा, हम अब इनकी चर्चा करेंगे कि ये कितने समय तक रही और कितने समय तक चल रही है और इनमें कौन कौन सी उपभाषाएं भाषाएं आती हैं। तो भारतीय आर्य भाषा के 3500 वर्षों के विकास क्रम को सामान्यतः 3 चरणों में विभाजित करते हैं। जिसमें सबसे पहला चरण है प्राचीन आर्य भाषाएं, 2000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व इसका समय रहा है। इस वैदिक आर्य भाषा में दो भाषाएं आती हैं जिनका नाम है वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। दो रूपों में इसका विकास हुआ, सबसे पहले वैदिक संस्कृत, फिर लौकिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत में 2000 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक रहा। ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व और 1000 से 500 ईसा पूर्व।
उसके बाद हम बात करेंगे मध्यकालीन आर्य भाषाएं। 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी तक का इसका समय है। इसमें हम तीन भाषाओं का अध्ययन करेंगे। पाली जो कि 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक, प्राकृत 1 ईस्वी से 500 ईस्वी तक और अपभ्रंश या अवहट्ट उसका है 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक का समय है। उसके बाद हम तीसरे नंबर पर आधुनिक आर्य भाषा की बात करेंगे, जिसका जो समय है वो है 1000 ईस्वी से अब तक का समय इसमें हम मानते हैं। ठीक है, तो इसमें जो इनकी भाषाएं आती हैं वो है हिंदी, पंजाबी, बंगला, उड़िया, मराठी, गुजराती, सिंधी आदि। इसे हम एक ट्रिक से याद कर सकते हैं इन भाषाओं को। ये ट्रिक है कि पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, हिंद, उड़िया, बंगा, जैसे होता है ना द्राविड़, ठीक है, उत्कल बंगा, वैसे ही हिंद, उड़िया, बंगा, पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, हिंद, उड़िया, बंगा। इस ट्रिक से आप याद कर सकते हो। अगर आप सीधा याद करना चाहते हो तो आप सीधा भी याद कर सकते हो। अब हम इसके विकास क्रम को देखेंगे तो इसके विकास क्रम की बात करेंगे तो सबसे पहले वैदिक संस्कृत से लौकिक संस्कृत का विकास हुआ, फिर पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से हिंदी का विस्तार हुआ। इस प्रकार आप विकास क्रम को देख सकते हो और पीछे हम उनके समय से भी इसको पूरी तरह अध्ययन कर सकते हैं। हम आज जो प्राचीन आर्य भाषाएं हैं इनके बारे में एक दो तथ्य नोट करेंगे कि इसमें जो वैदिक संस्कृत है उसमें वेद वेदांग इसी भाषा में लिखे गए थे। कौन सी भाषा में? वैदिक संस्कृत में। इसमें प्रमुख ब्राह्मण ग्रंथ भी लिखे गए, जैसे ऋग्वेद में ऋग्वेद ऐतरेय ब्राह्मण, सामवेद का तांडव अथवा पंचविश ब्राह्मण, शुक्ल यजुर्वेद में शतपथ ब्राह्मण, कृष्ण यजुर्वेद में तैत्तिरीय ब्राह्मण। ठीक है, उसके बाद हम लौकिक संस्कृत की बात करें तो लौकिक भाषा भाषिक विवेचन सर्वप्रथम पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में मिलता है। वैदिक भाषा में वेद वेदांग लिखे गए, लौकिक में भी लिखे गए थे और इसमें भी लिखे गए। लौकिक भाषा में रामायण, महाभारत, नाट्यशास्त्र, अर्थशास्त्र आदि प्रसिद्ध रचनाएं लिखी गई। लौकिक संस्कृत का सबसे प्राचीनतम काव्य ग्रंथ रामायण है, जो कि महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित है। तो गाइज़ आज की वीडियो में हम इतनी ही चर्चा करेंगे। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।